दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों प्रीवियस ईयर्स पेपर्स रिवीजन श्रृंखला में आज की वीडियो में आप सॉल्व करेंगे टीजीटी सामाजिक विज्ञान 2013 का इतिहास खंड। दोस्तों ये वीडियो आगामी TGT PGT परीक्षा, Gic pravakta परीक्षा, Government degree college और उच्चतर शिक्षा के असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसको तैयार कर लीजिए। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो टीजीटी सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत इतिहास खंड। दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। निम्नलिखित पशु समूहों में से कौन सा समूह मोहनजोदड़ो की पशुपति मोहर पर अंकित है? ऑप्शन है आपके सिंह, गैंडा, भैंसा और घोड़ा, वृषभ, गैंडा, भैंसा और हाथी, सिंह, हाथी, भैंसा और वृषभ, और लास्ट है व्याघ्र, गैंडा, भैंसा और हाथी। तो सही उत्तर है दोस्तों मोहनजोदड़ो से एक मोहर प्राप्त हुई है, उसके ऊपर पद्मासन की मुद्रा में विराजमान एक योगी का चित्र मिला है और पुरुष की दाईं ओर चीता यानी व्याघ्र और हाथी तथा बाईं ओर भैंसा और गैंडा का चित्र मिलता है। उसके सिर पर एक त्रिशूल जैसा आभूषण है जिसके तीन मुख हैं और मार्शल ने इस देवता को रुद्र शिव से संबंधित किया है। तो सही उत्तर है मोहनजोदड़ो से जो एक, अ, मुद्रा प्राप्त हुई है वहाँ पर पशु जो समूह मिलता है उसमें चीता, गैंडा, भैंसा और हाथी है। अगला प्रश्न है सबसे पहले चार आश्रमों का वर्णन कहाँ आया है, किस उपनिषद में? ऑप्शन है आपके ईश उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद, बृहदारण्यक और जबाल उपनिषद। तो सही उत्तर है दोस्तों तीन आश्रमों का सर्वप्रथम उपले-, उल्लेख छांदोग्य उपनिषद में ले और चारों आश्रमों का वर्णन जबालोपनिषद में मिलता है। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी जबालो उपनिषद में। जबाल उपनिषद में सबसे पहले चारों आश्रमों का वर्णन मिलता है। चार आश्रम कौन-कौन से हैं? तो हाँ, चार आश्रम ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। इनमें सबसे पहले जो है वो जबाल उपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है कौन प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन है आपके भगवत गीता, भागवत, उपनिषद और ब्रह्मसूत्र। तो सही उत्तर है दोस्तों प्रस्थान त्रयी में भागवत का उल्लेख नहीं है, जबकि भगवत गीता, उपनिषद और ब्रह्मसूत्र का उल्लेख प्रस्थान त्रयी में किया गया है। अगला प्रश्न है वह कौन सा ग्रंथ है जिसमें बुद्ध की कुशीनगर की अंतिम यात्रा का वर्णन किया गया है? ऑप्शन है महापरिनिर्वाण सूत्र, जातक कथाएं, ललित विस्तार या फिर बुद्ध चरित्र। तो सही उत्तर है महापरिनिर्वाण सूत्र। ऑप्शन ए जो है दोस्तों इसमें बुद्ध की कुशीनगर की अंतिम यात्रा का वर्णन किया गया है। आप जानते हैं महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिल वस्तु के समीप लुम्बिनी वन में हुआ था और 35 वर्ष की अवस्था में उनको ज्ञान प्राप्त हुआ। उन्होंने अपना पहला उपने उपदेश जो है वो सारनाथ में दिया था और उसके बाद वो लगातार भ्रमण करते रहे और अपने उपदेश लोगों तो लोगों तक पहुंचाते रहे। 80 वर्ष की अवस्था में कुशीनगर में उन्होंने शरीर का त्याग कर दिया था। इसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा गया है और महापरिनिर्वाण सूत्र में बुद्ध के कुशीनगर के अंतिम यात्रा का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गंगा अवतरण का दृश्य कहाँ पर चित्रित है? ऑप्शन है मदुरै, ऐहोल, कांचीपुरम या मामल्लपुरम। तो सही उत्तर है मामल्लपुरम। मामल्लपुरम में गंगा अवतरण का चित्र स्थित है। मामल्लपुरम जो नगर है ये पल्लव शासकों के समय एक प्रसिद्ध बंदरगाह और व्यापारिक केंद्र था और महाबलीपुरम में जो है पल्लवकालीन वास्तुकला के उदाहरण पाए जाते हैं। यहीं पर गंगा अवतरण का दृश्य चित्रित है। अगला प्रश्न है, महावीर जैन ने किस भाषा में अपना प्रवचन दिया है? तो सही उत्तर है जो है अर्धमागधी या प्राकृत भाषा। दोस्तों, जैन ने जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी रहे, इन्होंने अर्धमागधी या प्राकृत भाषा में अपने उपदेश दिए हैं जो कि जनसाधारण की भाषा थी, और गौतम बुद्ध ने पाली भाषा में अपने उपदेश दिए थे। अगला प्रश्न है, चतुष्पाद शिव प्रतिमा कहाँ पर स्थित है? एलोरा, उदयपुर, नचना कुठार या खजुराहो? तो सही उत्तर है खजुराहो में चतुष्पद शिव प्रतिमा पाई जाती है। खजुराहो मंदिर समूह के लिए बहुत अधिक प्रसिद्ध है और दसवीं से बारहवीं शताब्दी में खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल राजाओं के शासनकाल में हुआ था। अगला प्रश्न है, कौन चोल वंश का राजस्व अधिकारी था? ऑप्शन है आपके पेरुमक्कल, अलाय नायक, सेरुंडा सेरुंडाराम और वरिट्ट पोता गक्का। दोस्तों, चोल वंश में राजस्व अधिकारी वरिट्ट पपोटा गट्टा था। चोल राज्य की आय का प्रमुख साधन भूमि कर था, जिसको कि ग्राम सभाएं वसूल करती थीं। अगला प्रश्न है, तमिल कवियों के तीसरे संगम की पीठ कहाँ पर थी? ऑप्शन है आपके कांची, तंजौर, मदुरै और उरैयूर। तो सही उत्तर है दोस्तों, मदुरै में तमिल कवियों के तीसरे संगम की पीठ स्थित थी। अगला प्रश्न है, चोल सम्राटों के अधीन कुर्रम क्या था? एक नगर, एक जिला, एक प्रांत या कुछ ग्रामों का समूह? तो सही उत्तर है दोस्तों, कुछ ग्रामों के समूह को कुर्रम कहा जाता था। चोल सम्राटों के अधीन कुर्रम जो था ये कुछ गांवों का एक समूह था। प्रशासन की सुविधा के लिए चोल साम्राज्य आठ प्रांतों में या मंडलों में विभाजित किया गया था।
मंडल का विभाजन कोट्टम में किया गया था, जो आजकल के कमिश्नरियों के बराबर होते थे। कोट्टम को नाडु या जिला में बांटा गया था और नाडु के अंतर्गत अनेक ग्राम संघ होते थे जिनको कि कुर्रम कहा जाता था। तो गांव का समूह कुर्रम के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न है दोस्तों, रुद्रा देवी किस वंश की रानी थी? तो सही उत्तर है वारंगल के काकतीय वंश की रानी थी और गणपति काकतीय वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा था। गणपति के बाद उसकी पुत्री रुद्रम्बा काकतीय राज्य की शासिका बनी थी। अगला प्रश्न है, उस गुप्त वाकाटक रानी का नाम उल्लेख कीजिए जिसने अनुदान स्वरूप भूमि दी थी। तो ऑप्शन है आपके कुबेर नागा, प्रभावती गुप्त, अ, कुमार देवी या फिर दत्ता देवी। तो सही उत्तर है प्रभावती गुप्त। प्रभावती गुप्त जो चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्त का विवाह वाकाटक शासक रुद्रसेन द्वितीय से किया था। रुद्रसेन द्वितीय के दो पुत्र थे और रुद्रसेन की मृत्यु के बाद प्रभावती गुप्ता अपने पुत्र दिवाकर सेन को गद्दी पर बैठाकर उसकी संरक्षिका बनी थी और प्रभावती के पूना ताम्रलेख से उसके भूमि अनुदान में देने का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, किस काल के मंदिर की वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा और यमुना की आकृतियां पाई जाती हैं? ऑप्शन है आपके परमार, पल्लव, गुप्त और चंदेल। तो सही उत्तर है गुप्त मंदिर की वास्तुकला में सबसे पहले गंगा और यमुना की आकृतियां मिलती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, किस स्थल पर स्थित स्तूप अवशेषों से अशोक की पाषाण पर उद्धृत प्रतिमा उसके नाम के साथ प्राप्त हुई है? ऑप्शन है आपके सांची, अमरावती, देहर कुठार या फिर कनह कनग हल्ली। तो कनक हल्ली दोस्तों ये विशेष स्तूप अवशेष जो हैं यहाँ पर अशोक की पाषाण पर उद्धृत प्रतिमा उसके नाम के साथ प्राप्त हुई है। और कनगहल्ली जो स्थान है ये कर्नाटक के गुलबर्गा जिले के चितलपुर तालुका में स्थित है। अगला प्रश्न है, किस भाषा में विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय ने अपने सुप्रसिद्ध ग्रंथ अमुक्त माल्यदा की रचना की थी? अमुक्त माल्यद ग्रंथ की रचना विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय ने किस भाषा में की थी? ऑप्शन है आपके तेलुगु, तमिल, कन्नड़ या फिर संस्कृत। तो सही उत्तर है तेलुगु भाषा में अमुक्त माल्यद की रचना की गई है। विजयनगर के तुलु वंश के शासक कृष्णदेव राय जो थे उसके दरबार में आठ कवियों की एक मंडली रहती थी जिसको अष्टदिग्गज भी कहा जाता था। और कृष्णदेव राय स्वयं एक विद्वान थे और उन्होंने तेलुगु में अमुक्त माल्यद की रचना की थी। अगला प्रश्न है, किसने धर्म महाराज की उपाधि धारण की थी जिसका औचित्य उसके द्वारा अश्वमेध सहित अनेक वैदिक यज्ञों के संपादित करने से सिद्ध होता था? ऑप्शन है प्रवरसेन प्रथम, समुद्रगुप्त, सर्वतात या फिर पुष्यमित्र। तो सही उत्तर है दोस्तों प्रवरसेन प्रथम। प्रवरसेन प्रथम जो था दोस्तों ये वाकाटक वंश का अकेला शासक था जिसने सम्राट की उपाधि धारण की थी। वो धर्मनिष्ठ ब्राह्मण था जिसने चार अश्वमेध यज्ञ और एक वाजपेयी यज्ञ के अतिरिक्त अनेक वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान किया था।
और उसने धर्म महाराज की उपाधि धारण की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, जिल अल्लाह जो राज राज अधिकार संबंधी अवधारणा है किससे संबंधित है? ऑप्शन है आपके बलबन, बहलोल लोदी, फिरोज तुगलक या इल्तुतमिश। तो जिल अल्लाह दोस्तों बलबन से संबंधित है और बलबन जो था ये दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान था जिसने सुल्तान के पद, अधिकार और राजत्व के संबंध में अपने विचार प्रकट किए थे। दोस्तों जिले अल्लाह जो है वो सुल्तान को ईश्वर का प्रतिबिंब और उसके हृदय को दैवी प्रेरणा और क्रांति का भंडार मानता था। अगला प्रश्न है, वह कौन सा प्रथम राज्य था जिसके विरुद्ध अलाउद्दीन खिलजी ने हमले की शुरुआत की थी? ऑप्शन है आपके मेवाड़, रणथंभौर, दिल्ली या फिर बंगाल। तो सही उत्तर है रणथंभौर। रणथंभौर राज्य के विरुद्ध अलाउद्दीन खिलजी ने अपने आक्रमणों की शुरुआत की थी। अगला प्रश्न है, तुर्कान ए चिहलगानी का उल्लेख सबसे पहले किसने किया है? देखिए, किताबुल रहला में, फुतुह उल सलातीन, तबकात ए नासरी या खजाइन उल फुतुह में। तो दोस्तों तुर्कान ए चिहलगानी ये चालीसा दल होता था जिसमें इसका सर्वप्रथम उल्लेख ईसामी की पुस्तक फुतुह अल सलातीन में किया गया है। तो सही उत्तर है तुर्कान ए चिहलगानी का सबसे पहले उल्लेख फुतुह अल सलातीन में मिलता है। अगला प्रश्न है, सुल्तान अहमद बिन तुगलक के शासन क्षेत्र को हिंद और सिंध शब्द का प्रयोग किसने किया था? ऑप्शन है आपके जियाउद्दीन बर्नी, इब्न बतूता, याहिया बिन अहमद सरहिंदी और अब्दुल मलिक ईसामी। तो सही उत्तर है अहमद मोहम्मद बिन तुगलक के शासन क्षेत्र को हिंद और सिंध शब्द का उल्लेख इब्न बतूता के द्वारा किया गया था। इब्न बतूता का नाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद था। ये अफ्रीका में मोरक्को का निवासी था और मोहम्मद बिन तुगलक के समय में ये भारत की यात्रा पर रहा था और बिन तुगलक ने उसे दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था। अगला प्रश्न है, वर्ली और अमीर, वली और अमीर के पदों को किसने पृथक किया था? ऑप्शन है बलबन, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या फिर गियासुद्दीन तुगलक। तो सही उत्तर है मोहम्मद तुगलक ने दोस्तों वली और अमीर के पदों को पृथक किया था। अगला प्रश्न है, सुल्तानगढ़ी किसका मकबरा है? कुतुबुद्दीन ऐबक, रुकनुद्दीन फिरोज, बलबन, नसीरुद्दीन महमूद। तो दोस्तों दिल्ली में जो सल्तनत युग था इसमें विभिन्न कलाओं से मुख्यतः स्थापत्य कला का भी विकास हुआ और सुल्तानगढ़ी नसीरुद्दीन महमूद का मकबरा था। उसके बड़े पुत्र नसीरुद्दीन महमूद का मकबरा सुल्तानगढ़ी बनवाया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है कि किस मंगोल सेनापति ने अलाउद्दीन खिलजी को हराया था? बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन है आपके तरगी, इकबालमंद, कुतगल ख्वाजा या फिर कदर। तो सही उत्तर है तरगी। मंगोलों का चौथा आक्रमण उस समय हुआ जब अलाउद्दीन चित्तौड़ के घेरे से वापस दिल्ली पहुंचा ही था। उसकी पर्याप्त सेना भी उसके पास नहीं थी। एक बड़ी सेना तेलंगाना आक्रमण पर गई थी और इस समय मंगोल नेता तरगी एक लाख बीस हजार घुड़सवार सेना लेकर दिल्ली पर आक्रमण किया था और अलाउद्दीन को सीरी के दुर्ग में शरण लेनी पड़ी थी। मंगोलों के दो महीने के घेरे के बाद दिल्ली के आसपास के प्रदेशों को लूटकर वापस चले गए और ये अलाउद्दीन की पराजय कही जाती है। तो मंगोल सेनापति तरगी द्वारा अलाउद्दीन खिलजी को हराया गया था। अगला प्रश्न है, कर है एक सर्व कर या सर्व टैक्स किस पर लागू होता था? तो जल आपूर्ति बनाए रखने के लिए सर्व कर लागू होता था। फिरोज तुगलक ने जो है कई समुदाय के व्यक्तियों को जीतने का प्रयास किया और कृषि और उन्नत किस्म के बीजों के प्रचलन की सहायता द्वारा नहरों द्वारा सिंचित भूमि यानी सिंचाई कर की दर उपज का एक बटे दस भाग होती थी, जिसको हक ए सर्व या सिंचाई कर कहा जाता था। अगला प्रश्न है, कौन सा दिल्ली का सुल्तान हिंदू योगियों और पुलिस फकीरों के साथ बातें किया? ऑप्शन है आपके अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक। तो दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक ने ये सर्वाधिक विलक्षण प्रतिभा वाला व्यक्ति था। ये धार्मिक कट्टर नहीं था। ये हिंदू योगियों और मुस्लिम फकीर दोनों के साथ बात करता था। उसने अपने दरबार में जैन विद्वान जिन प्रभु सूरी और राजशेखर का स्वागत किया और दिल्ली के प्रसिद्ध सूफी शेख शिहाबुद्दीन को अपने दरबार में नियुक्त किया था। अगला प्रश्न है, अहमद शाह ने 1748 में सफदरजंग को किस पद पर नियुक्त किया था? तो सही उत्तर है साम्राज्य का वजीर। अहमद शाह ने 1748 में सफदरजंग को साम्राज्य का वजीर नियुक्त किया था। अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक सआदत खां अथवा बुरहान उल मुल्क था। उसने अपनी पुत्री का विवाह अपने भतीजे सफदरगंज से किया था। दोस्तों सआदत खां की मृत्यु के बाद मुगल सम्राट मोहम्मद शाह ने एक फरमान के द्वारा सफदरजंग को अवध का नवाब नियुक्त किया था। अगला प्रश्न है, किस शासक ने विचार दिया कि राज्य वास्तव में एक इस्लामी राज्य नहीं हो सकता है? तो सही उत्तर है जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली का प्रथम तुर्की सुल्तान था। उसने उदार निरंकुशतावाद के आदर्श को अपने सामने रखा और अपने विरोधियों का संतुष्ट करने का उनको प्रयत्न किया, लेकिन वह एक योग्य सेनापति था। उसने विचार दिया कि कोई भी राज्य वास्तव में एक इस्लामी राज्य नहीं हो सकता है।
अगला प्रश्न है, अकबर ने फरजंद की उपाधि किसे दी थी? ऑप्शन है आपके बीरबल, मिर्जा अब्दुल रहीम खान खाना, मिर्जा मनोहर शेखावत, राजा मान सिंह। तो फरजंद की उपाधि अकबर ने राजा मान सिंह को दी थी। दोस्तों, आमेर या जयपुर का राजा बिहारीमल अथवा भारमल था, जो कछवाहा राजपूत था। बिहारीमल ने अपनी पुत्री का विवाह पंद्रह में मुगल सम्राट अकबर से किया था और अकबर ने प्रसन्न होकर बिहारीमल को मुगल सेना में पाँच हजार का मनसब प्रदान किया था और बिहारीमल के पुत्र भगवान दास और मान सिंह को भी उच्च मनसब दिया गया। मान सिंह की सेवा से प्रसन्न होकर अकबर ने उसे फरजंद की उपाधि दी थी। अगला प्रश्न पानीपत के युद्ध से संबंधित है। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की ओर से लड़ते हुए मरने वाला मुसलमान सेना नायक कौन सा था? तो सही उत्तर है इब्राहिम खान गर्दी। दोस्तों, 14 जनवरी 1761 को अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच पानीपत का युद्ध हुआ था। इस युद्ध में मराठों की हार हुई थी और इस युद्ध में इब्राहिम खां गार्दी को, को भारी तोपखाना उपयोगी सिद्ध नहीं हुआ और अब्दाली की ऊँटों पर रखी घूमने वाली तोपों ने मराठों का सर्वनाश कर दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बखर क्या है? ऑप्शन है आपके इतिहास रचना का वर्णनात्मक साधन, गुप्तचरों की सूचना, राजकीय घोषणाएँ या फिर विदेशी समाचार पत्र। दोस्तों, इतिहास रचना के वर्णनात्मक साधन ये मराठा साम्राज्य में इनको बखर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसके विरुद्ध शाहजहां ने करतारपुर का युद्ध लड़ा था? तो सही उत्तर है गुरु हरगोबिंद सिंह। गुरु हरगोबिंद सिंह के विरुद्ध शाहजहां ने करतारपुर का युद्ध लड़ा था और ये युद्ध इसलिए हुआ था कि सिखों के छठवें गुरु जो हरगोबिंद सिंह थे, इनके पिता अर्जुन देव को जहांगीर ने फांसी दिलवा दिया था और हरगोबिंद ने अपने समर्थकों से धन के स्थान पर घोड़े और हथियार लेने आरंभ कर दिए थे और तख्त अकाल बंगा की नींव इन्होंने डाली, अमृतसर की किलेबंदी की और 1628 में शाहजहां का प्रिय बाज उड़कर गुरु गोबिंद सिंह के खेमे में आ गया। इसी को लेकर दोनों पक्षों में करतारपुर में युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, अशोक का कौन सा शिलालेख धार्मिक सामंजस्य के विषय में कहता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, बारहवां शिलालेख जो है उसमें अशोक विभिन्न धर्मों के प्रति अपने दृष्टिकोण और स्वाभाविक दृष्टिकोण को अधिक स्पष्ट करते हुए कहता है कि मनुष्य को अपने धर्म का आदर और दूसरे धर्म की अकारण निंदा नहीं करनी चाहिए। अगला प्रश्न है, नादिर शाह के द्वारा बंदी बनाया गया मुगल बादशाह कौन था? तो ये था मोहम्मद शाह। दोस्तों, मुगल बादशाह जो है मोहम्मद शाह को बंदी बनाने वाला नादिर शाह था। नादिर शाह दिल्ली में दो माह रहा है और सबसे अधिक धन लूटकर भारत ले, भारत से ले गया और जाने के पहले मोहम्मद शाह को पुनः भारत का सम्राट नियुक्त किया था।
अगला प्रश्न है, दारा शिकोह को मुलहिद किसने कहा था? ऑप्शन है आपके दोस्तों, ऑप्शन देखिए इसमें है औरंगजेब, मुराद, शाहशुजा और मोहम्मद काजिम। तो सही उत्तर है दारा शिकोह को मुलहिद औरंगजेब ने कहा था। अल मुलहिद इसलिए कहा गया कि क्षमा न करते हुए दिल्ली में हत्या करवा दी थी। औरंगजेब ने उसे अल मुलाहिद कहा और उसे क्षमा नहीं किया, दिल्ली में दारा की हत्या करवा दी थी। अगला प्रश्न है, कौन एक संस्कृत के विद्वानों की सहायता के द्वारा दारा शिकोह द्वारा तैयार किए गए उपनिषदों के फारसी अनुवाद की प्रस्तुति है? तो सही उत्तर है सिर्रे अकबर। सिर्रे अकबर या महान रहस्य दोस्तों, ये दारा शिकोह ने उपनिषदों के फारसी भाषा में अनुवाद करवाया था। इसके अलावा दारा शिकोह ने भगवत गीता और योग वासिष्ठ का भी अनुवाद कराया था। अगला प्रश्न है, मिर्जा राजा की मुगल पदवी किसे प्रदान की गई थी? ऑप्शन है आपके जय सिंह, भारमल, जसवंत सिंह या फिर राम सिंह। तो सही उत्तर है जय सिंह को मिर्जा राजा की पदवी दी गई थी। अगला प्रश्न है, कौन सा हिंदू चित्रकार था जो जहांगीर द्वारा ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छाया चित्र बनाने के लिए भेजा गया था? तो सही उत्तर है वो चित्रकार था विशन दास। विशन दास दोस्तों ये छवि चित्र बनाने में बहुत ही माहिर थे और जहांगीर ने उसे ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छाया चित्र बनाने के लिए भेजा था। अगला प्रश्न है, उस अंग्रेज अधिकारी का नाम बताइए जिसने चंद्रगिरी के शासक से सोलह सौ उनतालीस में मद्रास पट्टे पर लिया था। तो सही उत्तर है वो था फ्रांसिस डे। फ्रांसिस डे जो था दोस्तों उसने चंद्रगिरी के शासक से सोलह सौ उनतालीस में मद्रास को पट्टे पर लिया था। अगला प्रश्न है, कौन सा केंद्र भारत में डच वाणिज्यिक केंद्र नहीं था? ऑप्शन है आपके हुगली, मछलीपट्टनम, करईकल और बालासोर। तो सही उत्तर है हुगली जो था वो भारत में डचों के वाणिज्यिक केंद्र नहीं था। अगला प्रश्न है, रॉबर्ट क्लाइव ने मुगल शासक से बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी किस वर्ष प्राप्त की थी, स्वीकार की थी? तो ये था सन सन सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी। मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय ने 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को एक फरमान द्वारा कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से दे दी थी। तो सही उत्तर है रॉबर्ट क्लाइव ने मुगल शासन से बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी सत्रह सौ पैंसठ में स्वीकार की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसके प्रयासों द्वारा मद्रास प्रेसिडेंसी में देवदासी प्रथा का उन्मूलन हुआ था? ऑप्शन है आपके मुट्टू लक्ष्मी रेड्डी, राधाबाई सुब्रमण्यम, एनी बेसेंट और दुर्गाबाई देशमुख। तो सही उत्तर है दोस्तों मुट्टू लक्ष्मी रेड्डी के प्रयासों द्वारा मद्रास प्रेसिडेंसी में देवदासी प्रथा का उन्मूलन हुआ था। दोस्तों देवदासी प्रथा जो थी वो बहुत ही ऐसी विकृति थी जिसमें बालिकाओं को या कन्याओं को मंदिर में देवी के पूजा अर्चना के लिए दिया जाता था, लेकिन वो वहाँ के पुजारियों का शोषण का शिकार हो जाती थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बेसिन की संधि 1802 किस किस के बीच हुई थी? तो सही उत्तर है अंग्रेजों और पेशवा बाजीराव द्वितीय के बीच में हुई थी बेसिन की संधि। अगला प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों के विरुद्ध जिहाद का प्रचार किसने किया था? ऑप्शन है मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी कुदरत अली, मौलवी एहसानुल्लाह और मौलवी बरकत अली। तो दोस्तों मौलवी अहमदुल्ला ने अंग्रेजों के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन में जिहाद का प्रचार किया था। मौलवी अहमदुल्ला ये तमिलनाडु के अर्काट जिले के रहने वाले थे और फैजाबाद में आकर बस गए थे। उन्होंने भारत के विभिन्न धर्मानुयायियों को आह्वान करते हुए कहा कि सारे लोग काफिर अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाओ और उन्हें बाहर से, भारत से बाहर खदेड़ दो। 5 जून अठारह सौ अट्ठावन को अवध रुहेलखंड सीमा पर उनकी हत्या कर दी गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, 1861 में आगरा में राधा स्वामी सत्संग की स्थापना किसने की थी? तो सही उत्तर है स्वामी हरदयाल सिंह। दयाल पंथ के नाम से भी उसे जाना जाता है। राधा स्वामी सत्संग की स्थापना तुलसी राम, जिसे शिवदयाल साहब के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने किया था। अगला प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना कहाँ हुई थी? तो सही उत्तर है बम्बई में सन अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने किया था। अगला प्रश्न है 1888 में हुए प्रथम राष्ट्रीय सामाजिक आंदोलन के अधिवेशन जो मद्रास में हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों प्रथम राष्ट्रीय सामाजिक आंदोलन का जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता टी माधव राव ने किया था। अगला प्रश्न, चालुक्य और होयसल वंश के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? तो सही उत्तर है बेसर शैली में। आप जानते हैं कि भारतीय मंदिरों में तीन प्रमुख शैलियां हैं, नागर, बेसर और द्रविड़ शैली। तो नागर शैली जो है उत्तरी और मध्य भारत में नागर शैली के मंदिर निर्मित हैं। मध्य भारत और कर्नाटक में उत्तरी और दक्षिणी दोनों शैलियों का मिश्रित स्वरूप था। कर्नाटक में चालुक्य मंदिर प्राय बेसर शैली के माने जाते हैं और दक्षिण भारत के मंदिर ये द्रविड़ शैली में निर्मित हैं। तो बेसर मंदिर चालुक्य और होयसल वंश के मंदिर इसी शैली बेसर शैली में निर्मित थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं था? तो इसमें जो ऑप्शन है उसमें से सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में शामिल नहीं थे। अगला प्रश्न है, एनी बेसेंट द्वारा प्रारंभ किया गया होम रूल लीग आंदोलन स्वराज्य शासन आंदोलन का लक्ष्य क्या था? तो सही उत्तर था भारत के लिए स्वशासन प्रारंभ करने की मांग करना, या भारत के लिए स्वशासन जो था वो होम रूल आंदोलन का उद्देश्य था। एनी बेसेंट द्वारा जो प्रारंभ किया गया होम रूल था।
अगला प्रश्न है, कांग्रेस ने मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल को कब स्वीकार किया था? तो ये था लखनऊ समझौता। लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में तिलक को पुनः कांग्रेस में शामिल किया गया और इस अधिवेशन में कांग्रेस लीग समझौता हुआ, जिसे लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस अधिवेशन में कांग्रेस ने मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल को भी स्वीकार कर लिया और यहाँ पर मदन मोहन मालवीय का मानना था कि मुस्लिम लीग को बहुत अधिक महत्व या तवज्जो दिया जा रहा है। अगला प्रश्न है, किस अधिनियम के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त हुई थी? तो सही उत्तर है भारतीय परिषद अधिनियम 1861। इसके द्वारा जो है अंग्रेजों की नीति ये जो था, इसमें गवर्नर जनरल को अध्यादेश या ऑर्डिनेंस जारी करने की शक्ति प्राप्त हुई थी और ये जो ऑर्डिनेंस था ये भारत सचिव द्वारा समाप्त न किए जाने पर छः माह तक लागू रह सकता था। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन हुआ? तो सही उत्तर है कि राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों, उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी कांग्रेस अधिवेशन हुआ। अध्यक्ष पद के चुनाव में गांधी जी के प्रतिनिधि पट्टाभि सीतारमैया को जो है सुभाष चंद्र बोस ने पराजित कर दिया था और कांग्रेस के कार्यकारिणी के गठन पर मतभेद होने का कारण सुभाष चंद्र बोस ने त्यागपत्र दे दिया और उनकी जगह पर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष चुना गया था। और इसी वर्ष यानी वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना भी की थी। अगला प्रश्न है, शंख लिपि के लेख निम्नलिखित स्थल के स्तूप अवशेष से प्राप्त हुए हैं। तो सही उत्तर है भरहुत के स्तूप अवशेष से शंख लिपि के लेख प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, जीव जीव शिव है, इस सिद्धांत का प्रचलन किसने किया था? ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, श्री नारायण गुरु, दयानंद सरस्वती और रामकृष्ण परमहंस। तो दोस्तों, जीव शिव है इस सिद्धांत का प्रचलन स्वामी रामकृष्ण परमहंस द्वारा किया गया था। रामकृष्ण परमहंस दक्षिणेश्वर स्थित काली मंदिर के पुजारी थे। इन्होंने चिंतन, संन्यास और भक्ति के परंपरागत तरीके से धार्मिक मुक्ति प्राप्त करने का प्रयास किया था और उनका ये सिद्धांत था कि जीव शिव है। अगला प्रश्न है, किस मूर्तिकला में सबसे पहले रामायण से दृश्य प्रकट हुए? ऑप्शन देखिए, नचना कुठार, खजुराहो, एरण और ओसियां। तो सही उत्तर है नचना कुठार। नचना कुठार मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में स्थित है और इस मूर्तिकला में सबसे पहले रामायण के दृश्य मिलते हैं। अगला प्रश्न है, अजंता के किस गुफा में मरणासन्न राजकुमारी का दृश्य अंकित है? तो सही उत्तर है दोस्तों, गुफा संख्या 16 में मरणासन्न राजकुमारी की जो है वो दृश्य अंकित है। और इस दृश्य में क्या है, इसके चारों ओर परिवारजन शोकाकुल अवस्था में खड़े हैं और विद्वानों ने इसकी पहचान बुद्ध के सौतेले भाई नंद की पत्नी सुंदरी से की है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ है? ऑप्शन है आपके William Bentinck, Lord Canning, John Lawrence या फिर लॉर्ड मेयो। तो सही उत्तर है बुद्धिमत्तापूर्ण निष्क्रियता या चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति से जॉन लॉरेंस जुड़ा हुआ है। दोस्तों, इसके काल को, जॉन लॉरेंस के काल को कुशल अकर्मण्यता की नीति या चतुराईपूर्ण निष्क्रियता का काल कहा जाता है। वो अफगान युद्ध में हुए सर्वनाश का सीधा परिणाम था और जॉन लॉरेंस के नाम से इसको संबंधित किया जाता है क्योंकि इस वायसराय के काल में इस नीति को अनुसरण करने का स्पष्ट अवसर उसे मिला था। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सा बंदरगाह पोडू के नाम से the Periplus of the Erythraean के लेखक को ज्ञात था? ऑप्शन है आपके अरिकामेडु, बारबेकिकम, कोरके या फिर ताम्रलिप्ति। सही उत्तर है अरिकामेडु। दोस्तों, अरिकामेडु में 1945 में हुई खुदाई से ईस्वी सन की प्रथम दो शताब्दियों के रोमन मृदभांडों के अनेक टुकड़ों के साथ एक रोमन व्यापारिक केंद्र के अवशेष का पता चला है। अरिकामेडु को Periplus of the Erythraean Sea में पेडोक नाम से संबोधित किया गया है। अगला प्रश्न, दक्षिणी भारत में स्थित स्तूप अवशेषों में से दशरथ जातक का शिल्पांकन कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो सही उत्तर है नागार्जुन कोंडा से दशरथ जातक का शिल्पांकन प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संतों में से किसके अनुयायी विष्णु का अवतार किसे मानते हैं? ऑप्शन है चैतन्य, रामानंद, रामानुज या फिर वल्लभाचार्य। तो दोस्तों, चैतन्य महाप्रभु इनको उनके अनुयायी विष्णु का अवतार मानते हैं। चैतन्य का जन्म बंगाल के नदिया नामक स्थान पर एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और 22 साल की अवस्था में ईश्वरपुरी नामक एक साधु से कृष्ण मंत्र लिया और 24 वर्ष की अवस्था में वो साधु हो गए थे और उनके अनुयायी उनको विष्णु का अवतार मानते हैं। एक महत्वपूर्ण पुस्तक है जाति मीमांसा। जाति मीमांसा के लेखक कौन है? ऑप्शन है आपके Periyar Ramaswamy, Jyotiba Phule, B R Ambedkar, Shri Narayan Guru. दोस्तों, श्री नारायण गुरु की पुस्तक का नाम है जाति मीमांसा। दोस्तों, नारायण गुरु ने अस्पृश्य जातियों और पिछड़ी जातियों जो है उनको उनकी प्रतिष्ठा और उनके सम्मान की याद दिलाई और उनका नारायण गुरु का एक मानना है कि कोई भी व्यक्ति किसी से उसका जाति धर्म न पूछे। ये नारायण गुरु का कथन है और जाति मीमांसा पुस्तक भी उन्हीं की लिखी हुई है। अगला प्रश्न है, भागिलय की मुद्राएं निम्नलिखित में से कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन है देखिए नासिक, कौशाम्बी, गोदावरी कृष्णा घाटी या फिर नर्मदा घाटी। दोस्तों, भागिलय की मुद्राएं नर्मदा घाटी से प्राप्त हुई हैं। भागिलय मुद्राएं पंचमार्क मुद्रा होती हैं जिन पर कमल के दृश्यों का अंकन होता है।
अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, जवाबित क्या थे? जवाबित क्या थे? ऑप्शन है कृषि संबंधी कानून, हिंदुओं से संबंधित विषय, राज्य कानून या भूमि संबंधी कानून। तो सही उत्तर है जवाबित जो थे वो राज्य संबंधी कानून थे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, इसमें आपने हल किया टीजीटी सामाजिक विज्ञान का इतिहास खंड। ये प्रश्न पत्र 2013 का प्रश्न पत्र था। इसमें आए हुए कई सारे महत्वपूर्ण आगामी परीक्षाओं के लिए भी ये प्रश्न महत्वपूर्ण है, आप इनको तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।